आज आप सब जानते हैं कि हमारा जो विषय है जिसको हम स्टडी कर रहे हैं पिछले नौ हफ्तों से, पिछले आठ हफ्तों से, आज नाइन्थ हफ्ता है, नौवां हफ्ता है। और ये जो विषय है ये हमारे मसीही जीवन को लेकर है, हमारा साधारण मसीही जीवन, हमारी नॉर्मल Christian Life. आप और मैं स्पेशल नहीं हैं, सिर्फ परमेश्वर स्पेशल है। हालेलुया। आप और मैं साधारण हैं, नॉर्मल हैं। बड़े से बड़ा सेवक, बड़े से बड़ा प्रचारक भी नॉर्मल है प्रभु के सामने, सिर्फ परमेश्वर स्पेशल है। हम एक, हम इस स्पेशल परमेश्वर की सेवा करते हैं। हम पहले प्रभु को नहीं जानते थे, अब हम प्रभु को जानते हैं। और अब हमारा साधारण मसीही जीवन, हमारा रोज रोज का, हमारी डेली लाइफ, हमारी डेली Christian Life, हमारा मसीही जीवन, उसको हम जी रहे हैं। पर यह मसीही जीवन कैसा होता है, इसमें क्या कुछ होता है, इस विषय पर हमने बारह हफ्तों का इस अध्ययन को हमने तैयार किया था। सबसे पहले हमने इस मसीही जीवन के बारे में ये देखा कि मसीही जीवन का सबसे, मसीही जीवन में हर मसीही की सबसे पहली जिम्मेदारी है कि वो परमेश्वर को जाने। कौन है परमेश्वर? हम सब प्रभु की सेवा करना चाहते हैं। यदि मैं आपसे पूछूं कि आप में से कौन-कौन प्रभु की सेवा करना चाहता है, आप सब अपना हाथ ऊपर उठाएंगे। लेकिन जिसको आप जानते नहीं उसकी सेवा कैसे करेंगे? जिसको आप जानते नहीं हो कि वो कौन है, वो कैसा है, वो कितना भला है, उसकी योजना इस दुनिया के लिए क्या है या उसकी योजना आपके जीवन के लिए क्या है, how can you serve him whom you do not know? जिसको तुम जानते नहीं हो उसको, उसकी सेवा कैसे करोगे? और इसलिए हमारा, हमारा, हमारा पहला कर्तव्य, मनुष्य का पहला कर्तव्य परमेश्वर को जानना है। हम अपने जीवन में ऐसा कुछ नहीं कर सकते कि मैं ये चार चीजें कर लूं, ये पांच चीजें कर लूं, फिर मैं उसको जान जाऊंगा। संपूर्ण जीवन परमेश्वर को जानने का एक अभ्यास है। संपूर्ण जीवन यदि हम बिता दें, हम परमेश्वर को पूरी तरह से नहीं जान पाएंगे कि वो कौन है और कैसा है। लेकिन जितना परमेश्वर ने रखा है हमारे लिए कि हम जान लें, उतना उसने पवित्र शास्त्र में हमारे लिए लिख करके हमें दे दिया है। इसलिए हमारी जिम्मेदारी है हम शास्त्रों का ज्ञान प्राप्त करें। यदि हम पढ़े लिखे नहीं हैं तो हम शास्त्रों पर आधारित वचनों को सुने, प्रवचनों को सुने और परमेश्वर के ज्ञान में आगे बढ़ें। आपकी पहली जिम्मेदारी परमेश्वर को जानना है, उसके बाद यीशु मसीह को जानना और तीसरा पवित्र आत्मा को जानना। हमारा परमेश्वर त्रिएक परमेश्वर है। Our God is a triune God. वो त्रिएक परमेश्वर है, वो एक परमेश्वर है पर उसके अंदर तीन शख्सियतें वास करती हैं। एक परमेश्वर है लेकिन तीन व्यक्ति हैं। मेरे पीछे बोलें, एक परमेश्वर है, तीन शख्सियत हैं।
और हमने इस त्रिएक परमेश्वर को जानना है, पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा। पिता परमेश्वर, यीशु मसीह और पवित्र आत्मा, इन्हें जानना हमारी जिम्मेदारी है। हम कलीसिया क्यों आते हैं? हम बाइबल स्टडी क्यों अटेंड करते हैं? हम मेंटरिंग वन टू वन क्यों करते हैं? हम मसीही किताबें क्यों पढ़ते हैं? हम क्यों, अ, अ, मसीही कोर्सेज करते हैं? क्योंकि हमारा कर्तव्य ये है, हम उसको जाने जो हमारा करता है, हम उसको जाने हम जो हमारी जिंदगियों का मालिक है, हम उसको जाने जिसने इस दुनिया को बनाया है, हम उसको जाने जिसके हाथों में हमारा भविष्य है। आपकी पहली जिम्मेदारी परमेश्वर को जानना है, यीशु मसीह को, पिता को और पवित्र आत्मा को, इनको जानना यह आपकी पहली जिम्मेदारी है। और हम ये जानते हैं, जब आप परमेश्वर को जानने लगेंगे, यीशु मसीह को जानने लगेंगे, शुरुआत ही में आपको पता चलेगा परमेश्वर बहुत पवित्र है और हम पापी हैं। परमेश्वर ने दुनिया को बनाया, परमेश्वर ने आपको और मुझको बनाया, परमेश्वर ने आपको बनाया ताक-, ताकि आपका और मेरा उसके साथ एक संबंध हो, ताकि हम उसकी तरह पवित्र रहें, क्योंकि पवित्र ही उसने हमें बनाया था। लेकिन फिर दुनिया के इतिहास, जो कि बाइबल के दूसरे पन्ने पे लिखा हुआ है कि मनुष्य ने पाप किया, दुनिया बनाई, मनुष्य को बनाया, सब कुछ अच्छा था, लेकिन फिर आदम ने पाप किया, हवा ने पाप किया, अर्थात मनुष्य ने पाप किया, आपने पाप किया, और हमारे पाप की वजह से हम परमेश्वर से दूर हो चुके हैं। और इसलिए हमें, हम सुसमाचार के द्वारा हमें ज्ञान मिलता है कि परमेश्वर जिसने दुनिया को बनाया है, उसने दुनिया को बचाने का भी योजना बनाया हुआ है। हालेलुया। वो परमेश्वर जिसने दुनिया को बनाया है, उसने दुनिया को बचाने का भी प्लान बना के रखा है। और वो प्लान क्या था? वो प्लान था इस दुनिया में प्रभु यीशु को भेजना। और इ-, परमेश्वर की योजना के अनुसार 2000 साल पहले प्रभु यीशु इस धरती पे आया ताकि परमेश्वर का मनुष्य के साथ जो टूटा हुआ रिश्ता था उसको रिस्टोर करने के लिए, उसको बहाल करने के लिए, जो रिश्ता टूट गया था उसको जोड़ने के लिए परमेश्वर ने यीशु को इस धरती पे भेजा है। और ये सुसमाचार हमारी जिंदगी बदल देता है। ये सुसमाचार हमें सिर्फ सेव नहीं करता, हमें सिर्फ बचाता नहीं है, ये सुसमाचार हमारी जिंदगी में एक लक्ष्य को देता है, एक गोल को देता है, हमारी जिंदगी में एक, अ, अ, हमारी जिंदगी में एक, एक, एक पर्पस देता है, एक उद्देश्य देता है। ये केवल हमारी आत्माओं का बचाने वाला सुसमाचार नहीं है, ये हमारी जिंदगियों को फ्रूटफुल करने का सुसमाचार है, हमारी जिंदगियों को फलदायक करने का सुसमाचार है, हमारी जिंदगियों को मीनिंगफुल, हमारी जिंदगी में अर्थ हो, हमारी जिंदगी में गहराई हो, हमारी जिंदगी में, अ, सच्चाई हो, हमारी जिंदगी में मजबूती आ जाए, ये वैसा सुसमाचार है। यीशु मसीह का सुसमाचार हमें बदल देता है।
ना केवल हमें स्वर्ग के लिए तैयार करता है, लेकिन धरती पर हमें लाभदायक बना देता है। किसके लिए लाभदायक? अपने लिए नहीं। अगर अपने लिए जीना है तो यीशु की जरूरत नहीं है, लेकिन लाभदायक का मतलब है हम परमेश्वर के राज्य के लिए लाभदायक बन जाते हैं, क्योंकि परमेश्वर इस दुनिया में अपना राज्य स्थापित कर रहा है और उसका जो फाइनल ड्रामा, जो फाइनल एक्ट होगा, वो तब होगा जब यीशु वापस इस धरती पर आएगा और एक हजार साल तक का शासन इस धरती पर स्थापित करेगा और उसके बाद एक, एक फाइनल युद्ध होगा और उसके बाद शैतान हमेशा के लिए नरक की झील में डाल दिया जाएगा। फिर एक नई धरती होगी और नया आकाश होगा। फिर कोई बीमारी नहीं होगी, फिर कोई झगड़ा नहीं होगा, फिर कोई बैर भाव नहीं होगा। फिर सिर्फ परमेश्वर और हम और उसके लोग और उसकी महिमा और उसकी, उसके गौरव में हम जिएँगे, हम रहेंगे उस रोशनी के अंदर, जो वो रोशनी जो परमेश्वर है। हालेलुया। सुसमाचार हमें बदल देता है। मसीहियों के लिए, यीशु मसीह पर विश्वास करने वालों के लिए सुसमाचार वो एक चीज है। सुसमाचार वो एक ऐसी इंफॉर्मेशन है, ऐसा ज्ञान है, ऐसी शिक्षा है, ऐसा भेद है, ऐसी मिस्ट्री है जिसको हम जब समझ लेते हैं यीशु कौन है, इस धरती पर उसने क्या किया है, तो हमारी जिंदगी जीने का ढंग बदल जाता है, क्योंकि हमारा उद्देश्य बदल जाता है। जब हमारा उद्देश्य बदल जाता है तब हमारी एनर्जीज को हम उस उद्देश्य के लिए इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि जीवन एक ही है। हमारी नॉर्मल Christian Life में, हमारे साधारण मसीही जीवन में परमेश्वर को जानना, यीशु मसीह को जानना, पवित्र आत्मा को जानना और सुसमाचार के द्वारा परिवर्तित हो जाना, बदल जाना, ये उसमें शामिल है। और उसके बाद आत्मा में एक नया जीवन शुरू होता है। कौन सी आत्मा की बात कर रहे हैं हम? पवित्र आत्मा की बात करते हैं। जब तक जिसके पास यीशु मसीह नहीं है, जब तक आपने यीशु मसीह पे विश्वास नहीं किया, तब तक पवित्र आत्मा आपके अंदर नहीं बसता। पर जब आपने विश्वास कर लिया, उसी क्षण, उसी घड़ी पवित्र आत्मा के मंदिर आप और मैं बन जाते हैं। और जब पवित्र आत्मा हमारे अंदर आके बसता है, तब हम पवित्र आत्मा के चलाए चलते हैं। अब सवाल ये उठता है, जितने विश्वासी हैं सबके अंदर पवित्र आत्मा रहता है, बट क्या सारे पवित्र आत्मा के चलाए चलते हैं? बिल्कुल नहीं चलते हैं। इसीलिए कुछ लोग दौड़ रहे हैं, कुछ लोग चल रहे हैं, कुछ लोग बैठ गए हैं, कुछ लोग हार गए हैं और सैडली कुछ लोग मुड़ गए हैं, प्रभु में चलना बंद हो गए हैं। इसलिए ये आपका फैसला है, ये आपका समर्पण है कि आप कितना पवित्र आत्मा को अपने आप को यील्ड करते हैं, कितना पवित्र आत्मा के सामने अपने आप को बिछा देते हैं, अपने आप को दे देते हैं, कितना अपने जीवन का नियंत्रण आपने पवित्र आत्मा के हाथों में सौंप दिया है। आपका जीवन, आपका मसीही जीवन रियली सचमुच में कैसा रहेगा, ये इस पर निर्भर करता है। क्योंकि पवित्र आत्मा जेंटल है, पवित्र आत्मा धक्का नहीं करता, जबरदस्ती नहीं करता।
पवित्र आत्मा जेंटल है। पवित्र आत्मा यीशु मसीह हमारे दिल पर खड़ा होकर खटखटाता है, हमें इनवाइट करता है, हमें धक्का नहीं मारता। विश्वास करो मुझ पे, चलो मेरे अनुसार नहीं। वो कहता है आओ मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आराम दूंगा। इसलिए आत्मा में एक नया जीवन हमारा चलता है और पवित्र आत्मा की सामर्थ हमारे अंदर चलती है। पवित्र आत्मा की सामर्थ हमें चलाती है। पवित्र आत्मा की सामर्थ हमें बुद्धि अकल देती है। पर हमें यह लगता है जब मैं पवित्र आत्मा का मंदिर बन गया हूं तो शायद मेरे जिंदगी में बहुत अद्भुत काम होने चाहिए। बिल्कुल होते हैं, पर आपको लगता है कि जब पवित्र आत्मा मेरी जिंदगी में काम कर रहा है, जब मैं प्रभु के साथ चल रहा हूं, तो फिर मेरा जीवन तो बहुत बढ़िया चलना चाहिए, मेरी जिंदगी में से सारी समस्याएं खत्म हो जानी चाहिए। और यहीं पर हमने अगला पॉइंट देखा था, भरोसा रखना चाहे जो कुछ भी हो जाए। क्योंकि यदि आप यीशु मसीह पे विश्वास करते हैं, यदि पवित्र आत्मा आपके अंदर बसता है, यदि प्रभु आपके अंदर बसता है, क्योंकि आपने यीशु मसीह पे वा-, पर विश्वास किया है, तो उसका अर्थ ये नहीं है कि आपकी जिंदगी में चुनौतियां और चैलेंजेस नहीं होंगे। आपकी जिंदगी, आपके, आपके जीवन में हो सकता है आपने कहीं पर कोई प्रचार सुना हो, आपने, आपने कोई ऐसी किताब पढ़ ली हो, या आप किसी ऐसी प्र-, प्रसिद्ध, अ, शिक्षा के शिकार बन चुके हैं जिसमें यह सिखाया जाता है कि प्रभु में आओ तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। और हो सकता है कि आपके एक दो महीने निकल जाएं बिना किसी समस्या के, या हो सकता है कि समस्याओं के बीच ऐसा प्रचार सुनकर आपको एक मोटिवेशन मिल जाए, अरे वाह मैं विश्वास करूंगा, मैं भी विश-, मैं विश्वास करूंगा, सब ठीक हो जाएगा, सब ठीक हो जाएगा। लेकिन कुछ दिनों के बाद रियलिटी सामने आती है और हम फिर निराश हो जाते हैं। क्योंकि जीवन की हकीकत यह है कि हमारी समस्याएं जब तक प्रभु वापस ना आए, हमारी समस्याएं एक ना एक रूप में चलती जाएंगी। लेकिन एक खूबसूरत सच्चाई है, आपकी हर स-, मुसीबत में, आपके हर चुनौती में, आपके हर संघर्ष में आपको परमेश्वर कभी ना छोड़ेगा। और हम चाहते नहीं हैं कि परमेश्वर हमारी जिंदगी के चुनौतियों और संघर्षों और हमारी जिंदगी की बीमारियों और हमारी जिंदगी के जितने भी कठिन परिस्थितियां हैं, परमेश्वर उनका, परमेश्वर, अ, उनको हमारी जिंदगी में आने दे, ऐसा हम चाहते नहीं हैं। लेकिन जो हम चाहते हैं हमेशा वैसा नहीं होता, क्योंकि परमेश्वर हमारी जिंदगी की सु-, हमारी, हमारे जीवन के संघर्षों को, चुनौतियों को परमेश्वर हमें सिद्ध बनाने के लिए इस्तेमाल करता है, हमें ठीक करने के लिए इस्तेमाल करता है, हमें सैंक्टिफाई करने के लिए, हमें शुद्ध करने के लिए, हमारे अंदर से त्रुटियां निकालने के लिए उनका इस्तेमाल करता है। आप सोचो अपने जीवन के बारे में, आप कब प्रार्थना करते हो? जब मुसीबत आ जाती है, है कि नहीं है?
हम, हम लंबा समय कब प्रार्थना करते हैं? घुटनों पे आके कब प्रार्थना करते हैं? हम रोकर कब प्रार्थना करते हैं? हम गिड़गिड़ाकर कब प्रार्थना करते हैं? हम रियलिटी में, सच्चाई में हम कब प्रार्थना करते हैं? जब हम बेबस और बेसहारा होते हैं। लेकिन जब हम परमेश्वर के सामने जाते हैं उसमें हमारा लाभ होता है। परमेश्वर हमारी जिंदगियों के चैलेंजेस को, मुसीबतों को, बीमारियों को, चुनौतियों को परमेश्वर इस्तेमाल करता है ताकि वो हमें अपनी ओर खींच ले। इसलिए हमें भरोसा रखना है, चाहे जो कुछ भी हो। उसके बाद मसीही परिवार के बारे में हमने सीखा। हमने मसीही परिवार के बारे में सीखा कि परमेश्वर ने इस, इस दुनिया को जब बनाया तो परमेश्वर ने सबसे पहले परिवार बनाया। परमेश्वर ने सबसे पहले स्कूल नहीं बनाया। परमेश्वर ने सबसे पहले आ, चर्च नहीं बनाया। सोचने की बात है। परमेश्वर ने समाज बनाया, परमेश्वर ने परिवार बनाया। और उसने और संपूर्ण बाइबल पति पत्नी और बच्चों का आपस में कैसा रिश्ता होना चाहिए, वो पूरी खूबसूरत तस्वीर को हम बाइबल के अंदर देखते हैं। मैं अंत में और बताऊंगा मसीही परिवार के बारे में, क्योंकि वो आज के वचन का भी हिस्सा है। उसके बाद हमने पिछले हफ्ते देखा मसीही जीवन, मसीही और जीवन का उद्देश्य। किसी क्रिश्चियन जो विश्वासी है, आप और मैं विश्वासी हैं, हमारे जीवन के उद्देश्य में, उद्देश्य के बारे में पिछले हफ्ते हमने सीखा। और आज हम मसीह, मसीही और समाज, हम जो प्रभु के लोग हैं, हमारा रिश्ता इस Society के साथ, इस समाज के साथ, जो प्रभु को नहीं जानता उसके साथ हमारा रिश्ता क्या है, उसके बारे में हमने देखा है। मसीहत परमेश्वर के साथ एक रिलेशनशिप है, एक रिश्ता है। यदि आप एक मसीही हैं, यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं, तो इसका मतलब आपका परमेश्वर के साथ एक रिश्ता है। और ये रिश्ता यीशु मसीह की वजह से शुरू हुआ, क्योंकि वो रिश्ता आपके पाप के कारण टूटा हुआ था, लेकिन यीशु आया, उसने अप, आपके पाप के लिए, मेरे पाप के लिए क्रूस पर उसने अपनी जान दी। और जब मैंने उसके क्रूस पे उसकी मृत्यु पर विश्वास किया, तब उस समय मेरा पाप माफ हो गया। जब मेरा पाप माफ हो गया तो मेरा रिश्ता परमेश्वर के साथ जो टूटा हुआ था वो दोबारा से जुड़ गया। और अब मैं मसीही जीवन की शुरुआत कर चुका हूं। और मसीही जीवन की जो शुरुआत हो चुकी है, इसकी आखिरी मंजिल क्या है? मसीही जीवन की आखिरी मंजिल स्वर्ग है। मसीही जीवन की आखिरी मंजिल स्वर्ग है। और विश्वास करो, क्योंकि कुछ लोग पहली बार आए हैं, मैं बताना चाहता हूं कि स्वर्ग इस धरती पर नहीं है। स्वर्ग स्वर्ग है, नर्क नर्क है, धरती धरती है। इस धरती पर अगर कुछ है भी तो शायद थोड़ा सा नर्क है, लेकिन स्वर्ग में, इस धरती पर स्वर्ग की तुलना, स्वर्ग की हम कामना भी नहीं कर सकते हैं। स्वर्ग कितना सिद्ध, कितना सुंदर, कितना पवित्र और कितना शांति से भरा हुआ एक स्थान है।
मसीही जीवन की शुरुआत हो चुकी है, लेकिन मसीही जीवन का जो मंजिल है, अंतिम मंजिल है, वो हमारा आसमानी मकान है, वो स्वर्ग है, जहाँ पर एक स्थान पर प्रभु यीशु ने कहा कि वो हमारे लिए तैयार कर रहा है। और जब हम इंतजार कर रहे हैं उस दिन का, कितने लोग इंतजार कर रहे हैं स्वर्ग का? इंतजार तो हम सब कर रहे हैं, बट शायद हम अभी जाना नहीं चाहते, ये बात भी सच है। बट खैर, हम सब इंतजार कर रहे हैं जब हम स्वर्ग में पहुंचेंगे। हम इंतजार कर रहे हैं जब यीशु वापस आएगा, सब कुछ ठीक करेगा, जब शैतान का अंतिम न्याय होगा और सारे झूठे प्रचारकों का न्याय होगा और विश्वास ना करने वालों का, और बाइबल में लिस्ट दी हुई है किन किन कुकर्मियों का, किन किन कौन कौन से पाप करने वालों का जब हमेशा के लिए विनाश होगा, जब उनका अंत होगा, उसके बाद एक नए युग में हम प्रवेश करेंगे। लेकिन जब हम इंतजार कर रहे हैं, हम तब भी इस धरती पे रह रहे हैं। वाइल we wait, हम जब इंतजार कर रहे हैं तो हम इस धरती पर जी रहे हैं। और यहां पर हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि जब तक वो समय नहीं आता, जब तक धरती का अंत नहीं होता, जब तक यीशु वापस नहीं आता, हम रहते तो इसी समाज में हैं, रहते तो हम इसी दुनिया में हैं, तो फिर मैं कैसे जीऊं इस संसार में, कैसे जीऊं इस समाज में जो ना तो परमेश्वर को जानता है ना उसका भय मानता है। और इसलिए इसी सवाल का जवाब आज के प्रवचन से मैं आपको देने की कोशिश करूंगा। हमारा कनेक्शन क्या है इस समाज के साथ, जिस समाज से, जिस दुनिया से उसने हमें निकाल लिया, क्योंकि पहले हम समाज के अनुसार चलते थे, हम समाज के अनुसार विश्वास करते थे, हमारी रीति रिवाज, हमारे सारे, अ, हमारे, हमारा सब कुछ समाज के अनुसार होता था, लेकिन आज हम प्रभु के अनुसार चलते हैं। तो फिर ऐसा लगता है कि प्रभु ने तो हमें समाज से निकाल लिया, हमें अलग कर लिया है, तो फिर मैं समाज में तो जीता हूं, कैसे जीऊं उस समाज में जो समाज प्रभु को नहीं जानता। हमारे देश में 98% या बेस्ट कहें तो 95% प्रभु को नहीं जानते, सिर्फ 5% लोग प्रभु को जानते हैं अगर हम सबको काउंट करें तो, जो यीशु मसीह के नाम को विश्वास करते हैं। तो ये 5% की माइनॉरिटी पचानवे, 95% के मेजॉरिटी में कैसे जिए, कैसे उनके साथ रिश्ता रखे, कैसे अपने मसीही जीवन को बाहर प्रदर्शित करे? इस सवाल को आज हम देखेंगे। हम, हम, हम जानते हैं ये धरती सब कुछ नहीं है, हम जानते हैं this world is not all there is. जो कुछ इस दुनिया में हम देखते हैं बस यही नहीं है, दुनिया में कुछ और भी है। हम परमेश्वर के अनुसार दुनिया को देखते हैं। तो इस बात को हमें देखना है कि हमें बस स्वर्ग का इंतजार नहीं करना है, परंतु समाज के साथ सक्रिय, सक्रियता से एक्टिव होकर हमें मेल मिलाप रखना है, ताकि हम प्रभु का हृदय उनके सामने प्रकट कर सकें। हमें पैसिवली वेट नहीं करना, अब तो हम विश्वासी हैं, अब तो हम स्वर्ग जाने वाले हैं। हमें, अ, सुस्त होकर अनएक्टिव होकर बस इंतजार नहीं करना स्वर्ग का। क्या लिखा है? परंतु समाज के साथ सक्रिय, सक्रिय होकर मेल जोल रखना है, ताकि हम प्रभु का हृदय, प्रभु का दिल क्या है दुनिया के लिए, ताकि हम वो उसको दिखा सकें, हम प्रेजेंट कर सकें, हम प्रदर्शित कर सकें। आपको पता है हम, हम, हम क्रिश्चियंस की, हम मसीहियों की प्रॉब्लम क्या है? हम दो एक्सट्रीम की तरफ झुक जाते हैं। दो एक्सट्रीम मतलब या तो हम ये करते हैं बिल्कुल अलग, और या हम दूसरी तरफ चलते हैं। दो तरफ हैं, हम दोनों तरफ झुक जाते हैं। या तो हम ज्यादा इस तरफ हो जाते हैं या हम बहुत ज्यादा उस तरफ हो जाते हैं। और मैंने इसको स्क्रीन पे इस प्रकार दिखाया है, और वो ये है, या तो हम इतने संसारिक हो जाते हैं कि किसी को पता भी नहीं चलता कि हम मसीही हैं। हम इतने संसारिक हैं, आप में से शायद कुछ लोग, मैं भी उसमें से हो सकता हूं, हम में से कुछ लोग अपना मसीही जीवन दुनिया में, समाज में, ऑफिस में, गली मोहल्ले में, दोस्तों के बीच में इस प्रकार हमारा जीवन है कि अगर जब तक हम मुंह खोल के ना बताएं कि हम चर्च जाते हैं, उनको पता तक नहीं चलेगा कि हम विश्वासी हैं। इस तरह के विश्वासी होना बहुत आसान है, क्योंकि हम समाज में समाज के जैसे और चर्च में चर्च के जैसे, समाज में समाज के रीति रिवाज पूरे करते हैं और चर्च में चर्च के रीति रिवाज पूरे करते हैं। यह है एक एक्सट्रीम, यह है एक तरफ ज-, ज्यादा झुक जाना जो कि गलत है। इनफैक्ट ये प्रभु का इनकार करने के समान है, यदि आप दूसरों को बता भी नहीं सकते कि आप मसीही हैं। तो या तो हम इतने ज्यादा संसारिक हैं, दुनियावी हैं, प्रभु का नाम लिए चलते फिरते हैं अंदर, लेकिन हमारे चाल चलन से, हमारे बातचीत करने से, हमारे पारिवारिक फैसलों से, हम अपना समय कैसे बिताते हैं, अपने हम किस प्रकार अपनी छुट्टियां बताते हैं, एवरीथिंग, सब कुछ से पता चलता है कि हम तो विश्वासी है ही नहीं। दरअसल में हम इतने संसारिक हैं, अगर कोई हमसे ना पूछे तो पता भी नहीं चलेगा कि हम क्रिश्चियन हैं, हम मसीही हैं। और दूसरी तरफ क्या हो जाता है, या तो हम संसार से इतने कट जाते हैं, अलूफ हो जाते हैं, अलग-अलग रहते हैं, अपने आप को उनसे ज्यादा पवित्र धन्य समझ के दिखाते हैं कि हम उनके साथ कोई संबंध नहीं रखते, और उनकी नजरों में हम घमंडी हैं, हम इररेलेवेंट हैं। उनको ऐसे लगता है कि हम इतने ज्यादा पवित्र हैं, धन्य हैं, उनसे बेहतर हैं कि वो हमारे साथ रिलेट करने के, हमारे साथ मेल मिलाप रखने के अपने आप को योग्य नहीं समझते, क्योंकि हम वो बाइबल जो शायद पढ़ते कभी नहीं है, लेकिन बाइबल समाज में लेके जरूर चलते हैं। हमारे तकिए के नीचे होगी बाइबल, हमारे हाथ में होगी बाइबल, हम जब बाहर चलते फिरते हैं, लेकिन कभी पढ़ते नहीं उस बाइबल को, क्योंकि हमें सिर्फ हमारी मसीही छवि अच्छी लगती है, हमें अपने आप को धार्मिक मनुष्य दिखाना अच्छा लगता है। तो या तो हम बिल्कुल संसारिक हो चुके हैं, या फिर हम अपने आप को इतना आत्मिक बना चुके हैं, या अपने आप को इतना आत्मिक बताते हैं। पहली बात जितने हम हैं नहीं, लेकिन क्योंकि उनको हमारे अंदर सिर्फ ये आत्मिक क्रियाएं दिखती हैं, वो हमारे साथ रिलेट नहीं कर पाते।
और हम घमंडी नजर आते हैं उनके बीच में। मैं आज ये बातें क्यों बोल रहा हूं? क्योंकि हमारा विषय है समाज के साथ कैसे ते-, तालमेल रखना है। वो समाज जो प्रभु को नहीं जानता, उनके साथ हमें किस प्रकार अपना रिश्ता रखना है। आज हम इस इशू को देखने वाले हैं। हम किसी को, जब हम बहुत ज्यादा बाहर समाज में बहुत ज्यादा अपने आप को पवित्र, होली, प्रार्थना करने वाला, उपवास करने वाला, हम बहुत ज्यादा आत्मिक, धार्मिक जब अपने आप को बन के बताते हैं इस हिसाब से कि हम दूसरों को नीचा दिखाना चाहते हैं, अपने आप को ऊंचा दिखाना चाहते हैं, खास तौर पे समाज में, तब हम किसी को प्रभु की तरफ आकर्षित नहीं कर रहे हैं, हम किसी को प्रभु की तरफ खींच नहीं रहे हैं, क्योंकि हमारे अंदर प्रेम और धीरज मिसिंग है, हमारे अंदर सेवा मिसिंग है। हम इन दो एक्सट्रीम्स में पाए जाते हैं बहुत बार। तो हम देखते हैं बाइबल क्या बताती है इस विषय में। बाइबल क्या बताती है इस विषय में कि हमारा समाज के साथ रिश्ता कैसा होना चाहिए। वो समाज जो प्रभु को नहीं जानता, ना उसका भय मानता, बाइबल इसके बारे में क्या बताती है। तो जब इसमें पहली बात यह है, ये परमेश्वर का आदेश है, वो उसको देखते हैं। परमेश्वर ने मनुष्य को क्या आदेश दिया है, परमेश्वर ने मनुष्य को मैंडेट क्या दिया है, और इस मैंडेट को हम उत्पत्ति उसका एक छब्बीस से लेके अट्ठाईस तक हम उसमें देखते हैं कि परमेश्वर ने मनुष्य को बनाया और परमेश्वर ने उसे फलवंत होने के लिए कहा, परमेश्वर ने उसे बढ़ने, फलने, फूलने के लिए आदेश दिया। और ये केवल फिजिकल, केवल संसार को भर देना, ये वो आदेश नहीं है, लेकिन इसमें कुछ और भी है जो मैं आपको बताऊंगा। पहले हम उत्पत्ति एक उसका छब्बीस देखते हैं।
फिर परमेश्वर ने कहा, हम मनुष्यों को अपने स्वरूप में अपनी समानता के अनुसार बनाएं और वे समुद्र की मछलियों और आकाश के पक्षियों पर तथा घरेलू प- पशुओं और सारी पृथ्वी और हर एक रेंगने वाले जंतुओं पर जो पृथ्वी पर रेंगते हैं प्रभुता करें।
ओके, परमेश्वर ने मनुष्य को अपने स्वरूप में बनाया।
और प,
परमेश्वर ने कहा हम मनुष्य को, हम मानव जाति को अपने स्वरूप में बनाएं। मानव जाति का मतलब समाज। परमेश्वर ने समाज को अपने स्वरूप में बनाया। आज प्रभु का समाज, प्रभु का स्वरूप केवल मसीही लोगों में नहीं है। प्रभु का स्वरूप हिंदुओं में है, मुस्लिमों में है। प्रभु का स्वरूप में हर एक व्यक्ति रचा गया है।
और परमेश्वर ने मनुष्य को अपने स्वरूप में सृजा, अपने ही स्वरूप में परमेश्वर ने उनको सृजा। उसने नर और नारी करके उनकी सृष्टि की। परमेश्वर ने उन्हें आशीष उन्हें आशीष दी और उनसे कहा, फूलो फलो और पृथ्वी में भर जाओ और उसे अपने वश में कर लो और समुद्र की मछलियाँ तथा आकाश की पक्षियाँ और पृथ्वी पर चल चलने फिरने वाले प्रत्येक जीव जंतु पर अधिकार रखो।
ओके, तो परमेश्वर ने मनुष्य को बनाया और किस प्रकार बनाया? परमेश्वर ने मनुष्य को अपने स्वरूप में बनाया, ठीक है। और प्रभु ने कहा अब तुम जाओ और पूरी पृथ्वी पर फैल जाओ और पूरी पृथ्वी पर शासन करो, राज करो। अब परमेश्वर का स्वरूप मतलब परमेश्वर का गुण, जैसा परमेश्वर है, प्रभु ने कहा उन गुणों को दुनिया भर में फैला दो। और पिछले हफ्ते हमने बड़ी सूची बनाई थी चर्च में, आपको याद है परमेश्वर के गुणों की। तो परमेश्वर ने मनुष्य को बनाया, अर्थात परमेश्वर ने समाज को बनाया, और परमेश्वर ने मनुष्य से कहा कि हे मनुष्य, इस समाज को बढ़ा और इस समाज को मेरे गुणों से भर दे। ये समाज मेरे जैसा नजर आए। जैसे मैं प्रेमी हूं तो प्रेम से भर दे, मैं धीरज हूं तो संसार में, संसार में सबके अंदर धीरज हो, मैं शांति, मैं शांति प्रिय परमेश्वर हूं तो संसार में शांति के साथ तुम जियो, मैं न्यायी परमेश्वर हूं तो तुम संसार भर में जस्टिस करो, न्याय करो। लेकिन ऐसा मनुष्य ने नहीं किया, मनुष्य ने पाप किया। पर परमेश्वर का आदेश पूरे समाज के लिए, केवल चर्च के लिए नहीं, क्योंकि शुरू में तो चर्च था ही नहीं, केवल मनुष्य था, केवल समाज था। और परमेश्वर ने मनुष्य को समाज के लिए आदेश दिया कि जाओ और इसे प्रेम, शांति और प्रेम, शांति और न्याय से भर दो। प्रेम, शांति और न्याय से भर दो। लेकिन मनुष्य ने ऐसा नहीं किया, मनुष्य ने पाप किया और पाप करने के कारण ना प्रेम चला गया, न्याय चला गया, शांति चली गई, पाप आ गया और संसार भर में शांति, प्रेम और सुंदरता भरने के बजाय हमने क्या भर दिया? हमने क्या भर दिया? हमने पाप भर दिया, हमने स्वार्थ भर दिया, हमने गंदी आदतों को भर दिया, हमने सेल्फिशनेस को भर दिया, हमने धोखे को भर दिया, हमने करप्शन को भर दिया, हमने हर बुराई से इस दुनिया को भर दिया। यहीं पर हम देखते हैं परमेश्वर की योजना जो समाज के लिए थी, मनुष्य ने उसे तोड़ डाला। मनुष्य ने उस, उस, उस आदेश का, उस मैंडेट का जो परमेश्वर ने दिया, मनुष्य ने उसका पालन नहीं किया। और क्योंकि ऐसा नहीं हुआ, इसलिए 2000 साल पहले यीशु मसीह आया, क्रूस पे मरा, और आज हम समाज में दो समाज देखते हैं, एक तो है संसारिक समाज और एक कलीसिया। और इस कलीसिया की जिम्मेदारी क्या है? ना केवल प्रभु की आराधना करना, लेकिन ध्यान से सुनो, जिस प्रकार परमेश्वर दुनिया से प्रेम करता है, उस प्रकार परमेश्वर कलीसिया से कहता है अब तुम प्रेम करो जैसे मैंने पहले बनाई थी दुनिया। परमेश्वर कहता है जैसे मैंने मनुष्य को, आदम हवा को शुरू में बनाया था दुनिया को प्रेम और न्याय और शांति से भरने के लिए, और तुम लोगों ने किया नहीं, और अब तो यीशु मसीह के कारण तुम बचाए गए हो, तो अब वो चर्च से कहता है, विश्वासियों से कहता है कि करो प्यार दुनिया से जैसे मैं प्यार करता हूं।
भरो दुनिया में शांति और न्याय और शांति। और इसलिए हमें, हमें, हमें सेवा के लोग बनना है। और सेवा का अर्थ कलीसिया के अंदर वाली सेवा नहीं, लेकिन सेवा का अर्थ कलीसिया के बाहर वाली सेवा है। और बहुत बार, बहुत बार कलीसिया इस आदेश में कमजोर हो चुकी है। कमजोर है हमारी कलीसिया, कमजोर है इस दुनिया में कलीसिया, बहुत स्थानों पे कमजोर है, क्योंकि हम जाने अनजाने में दूसरे एक्सट्रीम में पहुँच रहे हैं। हम तो प्रभु को जानते हैं, हम दुनिया वालों से अच्छे हैं, वो तो मूर्ति पूजा करते हैं, हम तो नहीं करते हैं। और इस प्रकार दुनिया के सामने उनको प्रेम, न्याय और शांति दिखाने के बजाय हम अपनी आत्मिकता में इतने फूल चुके हैं कि उनके सामने हम घमंडी प्रतीत होते हैं, क्योंकि हम हैं। और हमारे, हमारे घमंडी व्यवहार से लोग प्रभु की तरफ आकर्षित नहीं हो रहे हैं। पर हमारी जिम्मेदारी यही है। परमेश्वर ने यूहन्ना 3:16, मुझे सब बोल के बताओ कैसे है, 1 2 3। परमेश्वर, क्योंकि परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम किया। क्या परमेश्वर ने कलीसिया से प्रेम किया? नहीं, परमेश्वर का प्रभु ने दुनिया बनाई थी। सेवा का आदेश पूरे समाज, मनुष्य को दिया था, पूरे समाज के लिए, लेकिन हमने सब कुछ गड़बड़ कर दिया। इसलिए आज कलीसिया को नया आदेश मिला है, अब तो करो, तुम्हारे पाप माफ हो चुके हैं, अब तो करो दुनिया से प्रेम। आपको पता है यीशु मसीह वापस क्यों नहीं आ रहा है? यीशु मसीह अब तक वापस क्यों नहीं आ रहा? वचन बताता है क्योंकि वो नहीं चा-, चाहता कि लोग नाश हो जाएँ। वो चाहता है कि हर एक मनुष्य सच्चाई के ज्ञान को प्राप्त करे। इसका अर्थात ज्यादा से ज्यादा लोग सच्चाई के ज्ञान को प्राप्त करें। बट हम तो संसार को बेसिक प्रेम तक दिखाने में चूक जाते हैं, तो किस प्रकार हम संसार को प्रभु के बारे में बताएँगे? परमेश्वर ने मनुष्य को बनाया ताकि मनुष्य समाज को परमेश्वर के गुणों से भर दे, और वो तीन मुख्य गुण हैं प्रेम, शांति और न्याय। मेरे पीछे बोलो, प्रेम, शांति और न्याय। इसलिए मेरे भाइयों और बहनों, परमेश्वर दुनिया से प्रेम करता है कलीसिया के द्वारा, या यूँ कहें परमेश्वर दुनिया को प्रेम करना चाहता है कलीसिया के द्वारा, या यूँ कह सकते हैं परमेश्वर चाहता है कि कलीसिया, चर्च के लोग संसार के लोगों से प्रेम करें और उनके सामने प्रभु के हृदय को प्रस्तुत करें। हमारे स्कूल में एक हिंदू टीचर काम करती है, प्रभु को नहीं जानती। चार साल से वो हमारे, साढ़े तीन साल से वो हमारे साथ जुड़ी हुई है। पिछले साल एक बहुत खुशी की बात थी, कुछ हुआ, उस, अ, टीचर ने केक बना के लाई और जब उसने हमें केक दिया तो उसने सबके सामने, उसने अभी कुछ दिन पहले दोबारा ये बात, एक कार्यक्रम था उसमें उसने ये बात कही। हिंदू टीचर है, प्रभु को नहीं जानती है, लेकिन उस टीचर ने क्या बोला, मैं जब से इस, इस स्कूल में जुड़ी हूं, मैंने तब से इस स्कूल में कुछ तो अलग देखा है, और मैं जब तक इस पृथ्वी पर जीवित हूं और Gurgaon में रहती हूं, मैं तब तक इस स्कूल के साथ मिलकर सेवा करना चाहती हूं। ये आकर्षण है, ये वो आकर्षण है जो हमें प्रभु की तरफ हमें लोगों को खींचना है। क्या आपका जीवन, क्या आपके पड़ोसी प्रभु की तरफ आकर्षित होते हैं आपकी वजह से? क्या आपके मकान मालिक परमेश्वर की तरफ आकर्षित होते हैं? या क्या कम से कम वो आपके अंदर कुछ अलग देखते हैं, आपके अंदर कुछ ये प्रेम देखते हैं, शांति देखते हैं, धीरज देखते हैं? क्या आपका जीवन बात करता है दूसरे लोगों से? क्या आपके जीवन में वो, वो द पावर ऑफ एग्जाम्पल, उदाहरण का जो, जो सामर्थ है, उद-, उदाहरण, एक अच्छा उदाहरण बनना, उसमें जो ताकत होती है, क्या वो त-, ताकत है आप लोगों की और मेरी पर्सनैलिटी में, हमारे व्यक्तित्व में, हमारी बातचीत में, हमारे जीवन जीने में, हमारे ऑफिस में, हमारे, हमारी हर पब्लिक डीलिंग में क्या हम कुछ अलग हैं करके क्या नजर आता है दूसरों को? अगर हम प्रभु के लिए दिख नहीं रहे हैं समाज में, हम क्या करेंगे परमेश्वर के लिए? हमारा, हमारा रिश्ता क्या है समाज के साथ? हमने सबसे पहले देखा, बाइबल बताती है हमारा सीधा सीधा रिश्ता है, क्योंकि परमेश्वर ने समाज को बनाया प्रेम, शांति और न्याय से भरने के लिए, जो हम नहीं भर पाए, पर अब हम प्रभु को जानते हैं, तो अब हमें संसार में, समाज में प्रेम और शांति और न्याय को भरने का काम करना है। यह हमारी कॉलिंग है, यह हमारी बुलाहट है। और दूसरा हम देखते हैं प्रभु के लोग मिस्र देश में, प्रभु के दो लोग मिस्र देश में, आ, स-, आ, गुलाम थे, और वहां पर हम देखते हैं कि प्रभु के लोगों ने गुलाम नगर में, जहां पे वो गुलाम थे, मिस्र देश को बिल्ड किया, मिस्र देश के लिए मेहनत की, मिस्र देश को they ended up building it. 430 साल की गुलामी के दौरान उन्होंने उस देश को कहां से कहां पहुंचा दिया, उस देश को तरक्की की बुलंदियों तक वो ले गए, उस देश को बनाया, प्रभु के लोगों ने बनाया मिस्र देश को। उसके बाद जब प्रभु के लोगों को, जब प्रभु के लोगों को बाबुल, बेबीलोन में जब बंदी बना करके भेजा गया, तो वहां पर परमेश्वर का वचन देखो किस प्रकार आता है। और प्रभु का वचन परमेश्वर के लोगों को गैर देश में, गैर देश में क्या वचन देता है, इसको सुनिए। और इसको हम, अ, यिर्मयाह में देखते हैं। यिर्मयाह 29 का 7 है।
यिर्मयाह उनतीस का सात, अगर आप लोग सब मेरे साथ हैं, सुन रहे हैं तो हालेलुया बोल दीजिए। हाँ, जेरमाया 29:7।
और जिस नगर में मैंने तुम्हें बंदी बनाकर भेजा है उसकी कुशलता का प्रयास करो और यहोवा
हाँ, उसकी कुशलता का प्रयास करो।
और यहोवा से उसके लिए प्रार्थना करो, क्योंकि उसकी कुशलता में ही तुम्हारी कुशलता होगी।
हम्म, अब आप मुझे बताओ, सब लोग सुन रहे हैं? हमारा अस, हमारा, हमारी मेन मंजिल क्या है? हमारा मुख्य नगर कौन सा है? विश-, विश्वासी लोगों का, अ, वो मेन नगर कौन सा है जिसके हम निवासी हैं? जोर से बोलेंगे, स्वर्ग। तो इस धरती पर हम हमेशा के लिए हैं या टेम्पररी हैं? टेम्पररी हैं। इसका मतलब हमारा यहां से ज-, ज्यादा तालमेल नहीं होना चाहिए। लेकिन प्रभु का वचन क्या कहता है? परमेश्वर के लोगों से कहता है जो पराए देश में है, ये दुनिया हमारे लिए पराए देश के समान है, लेकिन परमेश्वर का नगर, परमेश्वर, परमेश्वर का वचन परमेश्वर के लोगों को जो कि एक पराए देश में रहते हैं उनको ये बोलता है, उस नगर की कुशलता के लिए कामना करो, मेहनत करो, उस नगर के लिए प्रार्थना करो। आज आप Gurgaon में रहते हैं, Gurgaon नगर हमारा हमेशा का नगर नहीं है, लेकिन विश्वासियों के लिए परमेश्वर का वचन यह है, Gurgaon के लिए प्रार्थना करो, Gurgaon की कुशलता के लिए मेहनत करो, प्रयास करो, Gurgaon के लोगों की सेवा करो। क्योंकि परमेश्वर केवल डीबीएफ Gurgaon से प्रेम नहीं करता है, परमेश्वर सबसे प्रेम करता है। हम तक उसका प्रेम पहुंचा, पहुंच चुका है, उन तक प्रभु का प्रेम पहुंचा नहीं है और हमें प्रभु के प्रेम को उन तक पहुंचाना है। लेकिन प्रेम, शब्दों में प्रेम पहुंचाने से पहले हमें कर्मों में प्रेम को दिखाना है, ताकि जब हम बोलें तो हमारा, हमारा, हमारे, हमारे बोलने में सामर्थ हो और हम ऑथेंटिक लोग ठहरें। आगे हम देखते हैं प्रभु यीशु मसीह की शिक्षा। स्क्रीन पे देखिए, यीशु ने मत्ती 5 में कहा, क्या 5 की 13 में क्या कहा? पढ़ के बताइए, 5 की 13 में यीशु मसीह ने क्या कहा? तुम धरती के नमक हो। आपको पता है नमक क्या करता है? स्पेशली अगर हम मीट को देखें तो मीट नमक को प्रिजर्व करता, अ, नमक मीट को प्रिजर्व करता है, सड़ने से बचाता है। नमक का काम नमक स्वादिष्ट बनाता है। हम इस धरती के नमक हैं, हम Gurgaon के नमक हैं। नमक सुंदर बनाता, नमक स्वादिष्ट बनाता है, सड़ने से बचाता है। आप लोग बताइए, आप किस प्रकार अपने आसपास की दुनिया को, अपने आसपास के वातावरण को सड़ने से बचा रहे हैं? आप किस प्रकार अपने आसपास धीरज, अ, अ, प्रेम और शांति और न्याय को लेके आ, what are you doing? आप क्या कर रहे हैं अपने आसपास प्रेम फैलने के लिए, अपने आसपास न्याय फैलने के लिए, अपने आसपास शांति स्थापित करने के लिए? मसीहियों, तुम क्या कर रहे हो?
प्रभु ने पाँच के चौदह में कहा, तुम जगत की ज्योति हो। ज्योति अंधकार का को, को अटैक करती है और ज्योति अंधकार को हरा देती है मेरे प्रियो। और परमेश्वर ने ये ये नाम दिया है हमें कि हम जगत की ज्योति हैं। और पाँच के सोलह में प्रभु ने क्या कहा? तुम्हारी ज्योति,
मनुष्यों में चम यो चमके।
जोर से पढ़ेंगे, वन टू थ्री, तुम्हारी ज्योति मनुष्यों में यों चमके कि लोग तुम्हारे भले कामों को देख तुम्हारे स्वर्गीय पिता की महिमा करें।
मनुष्यों में यो चमके लोग तुम्हारे भले कामों को
ये कौन से लोग हैं बाय the way?
मसीह लोग
तुम्हारी ज्योति मनुष्यों में, कौन से मनुष्यों में?
जो संसार के
समाज के मनुष्यों में जो प्रभु को नहीं जानते। इसका मतलब यदि हमें समाज में परमेश्वर की महिमा को लेकर के आना है, उस बीच कुछ करना होगा, वो क्या है?
चमकना है।
हमें भले कामों में चमकना होगा, हमें भले कामों में चमकना होगा। कैथोलिक कलीसिया के जो सरप्रस्त हैं, जो लीडर हैं, उन्हें पोप कहते हैं। कहा जाता है कि अगर प्रोटेस्टेंट हम लोगों में, अगर विश्वासी लोगों में अगर कोई पोप बनने के लायक है, कैथोलिक वाला पोप नहीं, लेकिन हमारा अगर कोई पोप बनने के लायक है, तो यूँ कहा जाता है कि पास्टर जॉन स्टॉट, उनकी अब मृत्यु हो चुकी है, लेकिन कहा जाता था कि वो एक ऐसे मनुष्य हैं जिनके अंदर प्रोटेस्टेंट कलीसिया का पोप बनने की योग्यता शामिल है। उनके शब्दों को देखिए वो क्या कहते हैं। पास्टर जॉन स्टॉट यूँ कहते हैं, like salt in putrefying meat, जैसे, जैसे नमक मीट को सड़ने से बचाता है, उसी प्रकार मसीही लोग समाज को सड़ने से बचाएँगे। समाज में बुराइयाँ फैल रही हैं कि नहीं? लेकिन मसीही लोग समाज को सड़ने से बचा सकते हैं, उसी प्रकार जैसे नमक मीट को सड़ने से बचाता है। लाइक लाइट, जिस प्रकार ज्योति अंधकार के का सामना करती है, उसी प्रकार मसीही लोग समाज में रोशनी लेकर के आएँगे और समाज को बेहतर रास्ता दिखाएँगे। जो रोशनी है उसे अंधेरे में चमकना है, रोशनी को एक दीवट पर रखकर ऊपर रखना है ताकि वो आसपास के वातावरण को रोशनी दे। ये रोशनी का प्रभाव है जो अंधकार पर पड़ता है। मेरे प्रियो, आपका प्रभाव क्या पड़ा है अब तक आपके पड़ोसी पर? क्या प्रभाव आपने डाला है? या आपके रीति रिवाज, बातचीत, मुँह के वचन, गाली गलोच, सब कुछ बिल्कुल उनके जैसा ही है?
और हम फिर चर्च में आके बैठे हैं और हम चार दिन कन्वेंशन में भी आएँगे, हम ताली पीट कर गाना गाएँगे, वचन सुनकर भी हम ताली बोलेंगे, क्या वचन बोला पास्टर ने, दोबारा बुलाओ इन पास्टर को। खाना भी मस्त खाएँगे, लेकिन अगले दिन जाकर हम हमारे पड़ोसी को पता भी नहीं चलेगा कि हम प्रभु के वचन से भर के आए हैं, कि हमने प्रभु के दर्शन किए हैं। याद करना, जब म-, जब मूसा ने प्रभु के दर्शन किए थे, जब पहाड़ी पर से नीचे आया तो लोग उसको देख नहीं पाए क्योंकि वो प्रभु की ज्योति से ऐसा भरा हुआ था। जब सचमुच आप प्रभु से मुलाकात करते हैं कलीसिया में या प्रार्थना में, तो आसपास का समाज, आपके आसपास का वातावरण एस्केप नहीं कर सकता। जो ज्योति आपके अंदर है, जो सामर्थ आपके अंदर आ चुकी है, उससे प्रभावित होने से आपका समाज, आपका वातावरण बच नहीं सकता मेरे प्रियो। बट सवाल तो यह है, क्या सचमुच हम प्रभु के दर्शन कर चुके हैं, या क्या सचमुच हम प्रभु के दर्शन करना चाहते हैं, या क्या सचमुच हम प्रभु की तरह चमकना चाहते, हम प्रभु के लिए चमकना चाहते हैं। बहुत समय निकाल दिया है तालियाँ पीटकर और गाने गाकर। परमेश्वर इस जगत से प्रेम करता है और कलीसिया में हम वचन सीखने आते हैं ताकि अंत में हमें यही कहा जाता है, जाओ और प्रभु के लिए जियो, जाओ और सेवा करो। और हम अपने जीवन की एग्जाम्पल की पावर को हम, हमने बहुत कम आंका है। आप इस समय सोच करके देखो, आपकी जिंदगी में एक मनुष्य बताओ जिसके जीव, जिसके जीवन को देखकर आपके अंदर एक प्रभाव पड़ा है। सोचो इस समय सब लोग, एक आदमी बताओ जो प्रभु का भय मानता है, जो विश्वासी है, और उस विश्वासी का जीवन देखकर आप उसके प्रभाव से बच ना सके। सोचो उस मनुष्य के बारे में और फिर सोचो, ये उदाहरण का प्रभाव है। This is the power of example. अगर आप एक, एक सही मायने में यदि आप एक धन्य जीवन जीते हैं धरती पर, तो आपको इस स्थान पे खड़े होके प्रचार करने की कोई जरूरत नहीं है। मेरे जीवन में जिन लोगों ने प्रभाव डाला है वो कभी भी यहाँ पे खड़े होके प्रचार नहीं किए या किसी भी कलीसिया में खड़े होके प्रचार नहीं किया, लेकिन मैंने ऐसे लोगों के जीवन से सीखा है क्योंकि उनका प्रभाव मुझ पर पड़ा, क्योंकि प्रभु उनके अंदर बसता है। और जब वो मेरे साथ बात करते हैं तो प्रभु मेरे साथ बात करता है। मैं भाग ही नहीं सकता, जो सामर्थ उनके अंदर है उससे मैं भाग नहीं सकता। उनके जीवन को देखकर मुझे पता चलता है ये प्रभु के साथ चलता है और मुझे इसके समान बनना है, क्योंकि वही खुदा जो उसके अंदर बसता है वो मेरे अंदर भी बसता है। फर्क सिर्फ इतना है, उस व्यक्ति के अंदर परमेश्वर के गुण मुझसे ज्यादा काम कर रहे हैं, तो मैं तड़पता हूँ, खुदा मैं भी तुझ में बढ़ना चाहता हूँ।
अगर आप एक प्रभु को भय मानने वाला जीवन जीते हैं तो आपको प्रचार करने की जरूरत नहीं है खड़े होकर प्रभु की सेवा करने के लिए। आपके जीवन का प्रभाव दूसरों को जरूर आकर्षित करेगा। दो चीजें हो रही हैं, या तो आपका जीवन परमेश्वर, या तो आपका जीवन दूसरों को परमेश्वर से दूर कर रहा है ऑटोमेटिक, और या फिर आपका जीवन दूसरों को प्रभु की तरफ खींच रहा है। हु आर यू? चुन लो, दोनों में से कौन हो? क्या तुम्हारा जीवन दूसरों को प्रभु से दूर कर रहा है, या क्या तुम्हारा जीवन दूसरों को बेबस कर रहा है कि जैसे ये मनुष्य खुदा के साथ चलता फिरता है, मुझे भी इसके समान मेरे प्रभु के साथ चलना है। मेरे प्रियो, परमेश्वर आपके साथ एक गहरा रिश्ता स्थापित करना चाहता है। परमेश्वर आपके साथ चलना फिरना चाहता है। परमेश्वर आपके साथ बात करना चाहता है। परमेश्वर आपकी सोच को तब्दील करना चाहता है। परमेश्वर अपने हाथों में, अपनी योजना में आपको एक इंस्ट्रूमेंट, एक हथियार के रूप में इस दुनिया में इस्तेमाल करना चाहता है। और पतरस की शिक्षा में हम इस बात को देखते हैं। और पतरस कहता है, पहला पतरस दो के बारह में स्क्रीन पे लिखा हुआ है, विधर्मियों के बीच अपना व्यवहार इतना उत्तम बनाए रखो कि चाहे वे अपराधियों के रूप में तुम्हारी आलोचना करें, किंतु तुम्हारे उत्तम कर्मों के परिणाम स्वरूप परमेश्वर के आने के दिन वे परमेश्वर को महिमा प्रदान करें। विधर्मी लोग कौन है मेरे प्रियो? समाज में हमारे विधर्मी भरे पड़े हैं। समाज ऐसे लोगों से भरा है जो हमारा, हमारा विरोध करते हैं, जिनको हमारे काम नहीं पसंद, जिनको हमारी सेवा तक पे शक है। उन लोगों के बीच में हमें किन के बीच में अब अच्छा, विधर्मियों के बीच अपना व्यवहार कैसा बनाना है? ना ना, कुछ और है। उसके पहले क्या लिखा है? इतना उत्तम, मतलब उनके सामने, समाज वालों के सामने हमारा व्यवहार बहुत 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 अति उत्तम होना चाहिए, क्योंकि वहां पे लिखा है इतना उत्तम, मतलब बहुत ज्यादा उत्तम हमारा व्यवहार होना चाहिए। अब आप सोच लो, मेरा और आपका व्यवहार हमारे समाज में, हमारे विधर्मी हो चाहे वो कोई भी हो, लेकिन समाज में हमारा व्यवहार कैसा है, हमारा चलना फिरना कैसा है, हमारी बातचीत कैसी है, हमारे रीति रिवाज कैसे हैं, हमारे नौजवान बच्चे कैसा जीवन जीते हैं। विधर्मियों के बीच, मतलब समाज के बीच अपना व्यवहार इतना उत्तम रखो कि चाहे वे अपराधियों के रूप में तुम्हारी आलोचना करें। मेरे प्रियो, हमें एक ऐसे समाज की सेवा करनी है जो हमारी आलोचना करता है। हमें एक ऐसे समाज की सेवा करनी है जो हमारी आलोचना करता है, तारीफ नहीं करता। यीशु ने कहा, ये, यीशु ने कहा, ये तुमसे नफरत करते हैं क्योंकि ये मुझे नहीं जानते और मेरे पिता को नहीं जानते।
तो जिस समाज में हमें सेवा करने के लिए कहा गया है वो समाज हमारी तारीफ नहीं करेगा, हमारी सेवा तक को शायद ग्रहण ना करेगा, लेकिन उनके बीच में हमारा व्यवहार इतना उत्तम होना चाहिए, हमारे पड़ोसियों के सामने, हमारे मकान मालिक के सामने, हमारे दफ्तर में जहां हम काम करते हैं या जिस घर में हम काम करते हैं, जिस फैक्ट्री में हम काम करते हैं, जहां पर भी हम काम करते हैं, हमारे मित्रों के सामने, हमारे दोस्तों के सामने। दोस्त हम सबके हैं और प्रभु को ना मानने वाले दोस्त भी हम सबके हैं। अब बताओ, ऐसे दोस्तों के सामने तुम्हारा व्यवहार कैसा है? क्या उनके साथ तुम उनके जैसे हो जाते हो, बातचीत में, भाषा में, खाने पीने में, या उनके सामने दोस्ती निभाते हो, उनकी सेवा करते हो, पर मसीही सिद्धांतों से टलते नहीं? और जब तुम अपने मसीही सिद्धांतों से नहीं टलोगे, तब तुम उनको एक दिन प्रभु की तरफ आकर्षित करोगे। विधर्मियों के बीच अपना व्यवहार इतना उत्तम बनाए रखो कि चाहे वे अपराधियों के रूप में तुम्हारी आलोचना करें, वो तुम्हें अपराधी समझेंगे, समाज तुम्हें अपराधी समझेगा, क्योंकि समाज कभी भी पूरी तरह से हमें समझ ना पाएगा। हमेशा लोग हमारे बारे में गलत सोचेंगे। यहां पे कितने लोग हैं जो प्रभु में आने के लिए जिनको 5 लाख 10 लाख मिले, हाथ उठाओ। कोई है? कोई ऐसा है जिसको प-, 50,000 मिले? लेकिन समाज हमारे बारे में क्या बोलता है कि हमें प्रभु में आने के लिए क्या मिलता है? पैसा मिलता है। और हमें उनको क्या कहना चाहिए? सबसे बढ़िया जवाब उनको क्या देना चाहिए? कोई बता सकता है? सबसे बढ़िया जवाब उनको और देना भी चाहिए, क्योंकि प्रभु ने हमें मुंह दिया है, हमें अप-, अप-, अपनी आशा के लिए खड़े रहने के लिए, बोलने के लिए पतरस सिखाता है। तो हमें क्या बोलना चाहिए? भाई साहब या बहन जी, हमें प्रभु में आने के लिए कोई पैसे नहीं मिले हैं, उल्टा हमें प्रभु में हर महीने पैसे देने पड़ते हैं।
देने पड़ते।
हमें अपनी कमाई का 10वां हिस्सा देना पड़ता है। लेकिन समाज हमें गलत तो जरूर समझेगा, उल्टा तो जरूर बोलेगा, कुछ गलत तो जरूर बोलेगा, लेकिन अपना व्यवहार इतना उत्तम बनाए रखो कि चाहे वे तुम्हें अपराधी कहें और तुम्हारी आलोचना करें। आगे पढ़ो क्या लिखा है, किंतु तुम्हारे, जोर से बोलो क्या लिखा है, तुम्हारे उत्तम कर्मों, यानी कि तुम्हारे भले काम, तुम्हारे गुड वर्क्स, तुम्हारे सेवा के कामों के परिणाम स्वरूप क्या लिखा है, परमेश्वर के आने के दिन वे परमेश्वर को महिमा प्रदान करेंगे।
आपने देखा किस प्रकार यदि हम समाज में सेवा करेंगे तो किस प्रकार समाज जो प्रभु को नहीं जानता एक दिन प्रभु की महिमा करेगा, क्योंकि उस दिन जब प्रभु आएगा वो हमारे भले काम, देश भर में जो मसीही लोग जो सेवा के कार्य, कार्यक्रम करते हैं, जो अनाथ आश्रम चलाते हैं, जो वृद्धाश्रम चलाते हैं, जो स्कूल चलाते हैं, जो कॉलेजेस चलाते हैं, जो अस्पताल चलाते हैं, उस दिन समाज बोलेगा सचमुच ये प्रभु के लोग थे और वो हमारे प्रभु की महिमा करेंगे।
हालेलुया।
आपका समाज से रिश्ता क्या है? आपका समाज से रिश्ता यह है कि प्रभु भला है तो आप समाज को भले कर्मों से भरो और समाज को दिखाओ परमेश्वर का भलाई का हृदय क्या है। एक दिन जरूर तुम्हारी भलाई और तुम्हारी सच्चाई और तुम्हारे जीवन की, जीवन जीने की जो पावर है, एक दिन जरूर अगर वो अनंत काल के लिए चुने हुए हैं तो प्रभु के सामने वो घुटना टेकेंगे।
हालेलुया।
और अगर वो अनंत काल के लिए नहीं चुने गए हैं तो वो अपने मरने तक या प्रभु के आने तक विश्वास तो शायद नहीं करेंगे, लेकिन प्रभु के आने के दिन, हालेलुया, हमारे भले कामों के कारण परमेश्वर की स्तुति करेंगे।
हालेलुया।
आपका रिश्ता यही है कि आप, आपका रिश्ता समाज के साथ यही है कि समाज को भले कामों से भर दो। वहां हमारे जीवन की सामर्थ उनको दिखती है, वहां हमारा प्रेम उनका मुंह बंद करता है। हमें बहुत गर्व है इस बात का कि पिछले 2000 साल में कलीसिया ने लगातार यूरोप में, अमेरिका में, अफ्रीका में, एशिया में, पूरे देश, पूरी, पूरी दुनिया में, कोने-कोने में प्रभु के लोगों ने अनाथ आश्रमों को चलाया है, प्रभु के लोगों ने अस्पतालों को चलाया है, प्रभु के लोगों ने अच्छी उत्तम शिक्षा देने वाले स्कूलों और कॉलेजों को चलाया है। प्रभु के लोग हैं जो बेसहारा लोगों का ध्यान रखते हैं। मैं जब अमेरिका में था पिछले हफ्ते, तो एक पास्टर ने मुझे 1 बजे मिलने का समय दिया। उनके चर्च में 1 बजे पहुंचा तो पास्टर भूल गए कि उन्होंने मुझे, वैसे अमेरिका के लोग ऐसे करते नहीं हैं, लेकिन ये पास्टर भूल गए टाइम देकर। तो उनको फोन किया मैंने और वो बोले, सॉरी पास्टर जॉय, मैं बस अभी पहुंच रहा हूं आधे घंटे में। मेरे पास आधा घंटा था, मैं उस चर्च को पूरा घूम घूम कर देख रहा था। एक कमरे में से मुझे आवाज आई, वो चर्च की बिल्डिंग थी और मुझे पता चला कि उस चर्च ने 20 बेघर होमलेस लोगों को अपने चर्च में रखा हुआ है। हमने इस बिल्डिंग में कभी बेघरों को नहीं रखा, लेकिन उस चर्च में जहां से मैं, जहां मैं गया था, चर्च की बिल्डिंग के अंदर 20 बेघर लोग रहते थे। और चर्च के लोग वहां पे आते हैं, उन लोगों को ट्रेनिंग देते हैं, सिखाते हैं और उनको पूरा ट्रेन करते हैं ताकि वो एक दिन एक नौकरी पकड़ लें और एक बेहतर जीवन को जी सके। ये चर्च है जो बेसहारा लोगों की सेवा कर रहा है, जो बेघर लोगों के लिए अपनी चर्च की बिल्डिंग को खोल दे रहा है। मैं एक दूसरे चर्च में था, फर्स्ट इवेंजेलिकल चर्च में। उस दिन, उस संडे, एक सेवकाई के लोग, एक एनजी, वहाँ के जो एक एनजीओ के लोग आए हुए थे और उनको चर्च में बोलने का समय दिया गया था। 2000 लोग वहाँ पे बैठे हुए थे और अ, अमेरिका में अलग-अलग देशों से रेफ्यूजी आते रहते हैं। तो रेफ्यूजी मतलब जो दूसरे देश के लोग हैं, अपनी जान बचाकर इस देश में आ गए और अब उनके पास कोई साधन नहीं है, कोई, अ, बहुत सारी उनको समस्याएँ हैं क्योंकि उनके पास वो नए हैं इस देश में, रहने तक की जगह नहीं है। तो ये एनजीओ जो था ये चर्च के अंदर उनको अपनी सेवा के बारे में बता रहा था और पूरा चर्च उस दिन उन लोगों की मदद कर रहा था क्योंकि ये रेफ्यूजीज के लिए अपना फर्नीचर चर्च के लोग दे रहे थे, कपड़े दे रहे थे, किताबें दे रहे थे। और क्योंकि वो ऐसे देशों से आते हैं जहां पे इंग्लिश नहीं बोली जाती, तो चर्च की महिलाएं उन लोगों को जाकर इंग्लिश सिखाने का काम कर रही थी। खूबसूरत तस्वीर है। समाज और कलीसिया का रिश्ता क्या है, ये बहुत अच्छी तस्वीर है जो मैंने आपको बताई है। ये रिश्ता है लोगों का धर्म पूछे बिना उनकी सेवा करना। जब पिछले साल और उससे उसके पिछले साल जब कोविड महामारी ने इस देश को बहुत बेबस कर दिया था, तब मसीही लोग थे और भी अन्य लोगों के साथ, मैं उनके बारे में बताऊंगा, लेकिन मसीही लोग थे जगह-जगह पर, स्थानों स्थानों पर, जिन्होंने बहुत से लोगों की सेवा की है और उनका ध्यान रखा है। आपको मालूम है गुलामी मिटाने के पीछे किन का हाथ था? गुलामी, जो गुलामी का कॉन्सेप्ट है कि किसी इंसान को खरीद लेना, उसे गुलाम की तरह रखना, उसको मिट, उसको मिटाने के पीछे मसीही अगुवों का हाथ है। आप सब जानते हैं मदर टेरेसा ने किस प्रकार इस देश के करोड़ों बच्चों को आश्रय दिया है और उनको खाने पीने और एक इज्जत का जीवन दिया है। साउथ अफ्रीका में अपार्थाइड के दौरान किस प्रकार गोरे और काले लोगों के बीच में भेदभाव होता था और सोच भी नहीं सकते ऐसा अन्याय होता था काले लोगों के साथ, उसको समाप्त करने का सबसे बड़ा उनको नोबेल प्राइज मिला। वो कौन थे? आर्च बिशप डेस्मंड। उनको ये इनाम मिला कि इस, अ, गंदी प्रथा को कि लोगों के रंग के आधार पे उनको विभाजित किया जाए और उनका, उनका, उनका बुरा, अ, उन, उनके साथ बुरा व्यवहार किया जाए, उसको नष्ट करने वाले कौन थे? उसको नष्ट करने वाला एक विश्वासी था। हमारे देश में सती खत्म करने के पीछे किसका हाथ था? एक बाहर से आया हुआ प्रभु का दास विलियम कैरी, उसकी मेहनत से इस देश में सती समाप्त हुई। वरना आज पति मरते तो पत्नियों को साथ में जलाया जाता। यह प्रथा हमारे देश की थी, बड़े प्राउड थे हम इस प्रथा को लेकर, लेकिन इस अनर्थ को बंद करने वाले के पीछे एक विश्वासी अगुवे का हाथ था।
बच्चों को पेट में मार देना, अबॉर्शन, इसके खिलाफ जबान, इसके खिलाफ बोलने वाले अधिकतर प्रभु के लोग हैं कि पेट में बच्चों को मार दिया जाता है। और अंत में मैं ये जरूर कहना चाहता हूं कि इस दुनिया में भले काम करने वाले केवल मसीही नहीं हैं, प्रभु अन्य धर्मों के लोगों को भी इस्तेमाल कर रहा है। ये प्रभु की प्रेरणा, कहीं ना कहीं प्रभु की प्रेरणा में होकर वो भले कामों को कर रहे हैं। हमारे देश में हिंदू लोग बहुत भला काम कर रहे हैं, सरदार लोग बहुत अच्छे कामों को कर रहे हैं, विशेष रूप से खाना खिलाना और मुफ्त इलाज करने की सेवा में सरदारों ने, सिख लोगों ने बहुत काम किया है। वो प्रभु को नहीं जानते, सत्य को नहीं जानते, लेकिन वो प्रेम का काम कर रहे हैं, हम उनकी तारीफ करते हैं और प्रभु इस्तेमाल कर रहा है। तो पतरस कहता है कि तुम अपना जी, अपना व्यवहार, अपना जीवन इतना उत्तम रखो। तो सवाल उठता है, किस प्रकार हम उत्तम सामाजिक जीवन जिएंगे? How can I live a उत्तम सामाजिक जीवन, जिसके लिए पतरस मुझे सिखाता है समाज में, केवल कलीसिया में नहीं। मेरे प्रियो, हम लोगों को कलीसिया में अच्छा व्यवहार करना आता है, कलीसिया के लोगों से हडल करना आता है, कलीसिया के लोगों से गले लगना आता है, उनको हैप्पी बर्थडे बोलना आता है, उनको 12 बजे हैप्पी बर्थडे विश करने के लिए उनके घर में हैप्पी बर्थडे सरप्राइज देने के लिए जाना आता है। हमें एक दूसरे के, अ, घरों में, शादियों में बुलाना, बर्थडे मनाना, हमें, अ, दुख सुख में खड़े रहना, हमें कार्यक्रमों में जाना, हमें कलीसिया को तो मसीहियों को आपस में बहुत अच्छा लगता है, लेकिन हमें समाज के अंदर भी अपने प्रेम को बांटना है। लेकिन हम में से कई लोग अपने पड़ोसियों का नाम तक नहीं जानते हैं। हमने, हम में से कईयों ने पड़ोस, अपने पड़ोसियों को रीच आउट करने की कोशिश ही नहीं की, और यहां पर 10,000 पर्चे बांटने की बात करते हैं। अपने पड़ोसी को पर्चा देना छोड़ दो फिलहाल, अपने पड़ोसी का नाम जानो, अपने पड़ोसी के दुख में हाथ बटाना समझो, जानो, अपने पड़ोसी की मदद को करना सीखो, अपने पड़ोसी की सेवा करना सीखो। <clears throat> किस प्रकार एक उत्तम सामाजिक हम जीवन जिएंगे? और आपको लगेगा पास्टर बोलेंगे ये करो वो करो, लेकिन देखो सबसे पहले क्या करना है, अपने विश्वास में मजबूत बनो, अपने विश्वास में मजबूत बनो। अगर आपके विश्वास में दम नहीं है तो आपके जीवन में दम नहीं है। अगर आपके विश्वास में दम नहीं है तो आपके जीवन में ताकत नहीं है।
आपको अपने विश्वास में, मसीही सिद्धांतों में, मसीही शिक्षा में, बाइबल पढ़ने में, प्रार्थना करने में, उपवास करने में, बाइबल स्टडी आने में, एक मसीही किताबों को पढ़ने में इसलिए बढ़ना है क्योंकि संसार को आपके अंदर की भलाई नहीं चाहिए, संसार को परमेश्वर की भलाई चाहिए जो आपके द्वारा दूसरों तक पहुंचती है। वरना मनुष्य अपने आप में भला नहीं है, मनुष्य स्वार्थी है। People don't need your goodness, they need the goodness of God through you. परमेश्वर लोगों को, इस समाज को आपकी भलाई, आपकी गुडनेस, आपकी अच्छाई की आवश्यकता नहीं है मेरे प्रियो। इस समाज को परमेश्वर की भलाई, परमेश्वर की अच्छाई की जरूरत है जो आप में से होकर आपके द्वारा समाज तक जाती है। और इसलिए अगर आप एक उत्तम सामाजिक जीवन जीना चाहते हो तो सबसे पहले अपने आत्मिक जीवन में मजबूत बनो, क्रूस उठाकर प्रभु के पीछे चलो, कमिटमेंट के साथ अपने मसीही जीवन में आप आगे की आगे सीढ़ी चढ़ते जाएं, परमेश्वर के ज्ञान में बढ़ते जाएं, बाइबल के ज्ञान में बढ़ते जाएं, उपवास प्रार्थना करके परमेश्वर के साथ एक निकटतम संबंध में मजबूत होते जाएं। आपको अपने विश्वास में बढ़ना है क्योंकि संसार को आपकी भलाई नहीं चाहिए, संसार को परमेश्वर की भलाई चाहिए जो केवल आपके द्वारा एक, एक साथ, एक, एक चैनल के रूप में निकलती है। हमारा primary focus by the way जिंदगी में, हमारा जो मुख्य काम जिंदगी में, मुख्य ध्यान जिस बात पर हमें देना है वो भले कर्म नहीं है मेरे प्रियो। हमारा मुख्य ध्यान हमारी आत्मा की दशा पे होना चाहिए, हमारे विश्वास की दशा पे होना चाहिए, क्योंकि जब हम विश्वास में मजबूत होंगे तो परमेश्वर हमारी जिंदगी के द्वारा समाज में काम करेगा। हालेलुया। जब परमेश्वर के साथ आपका रिश्ता बना हुआ होगा तो जैसा परमेश्वर है, he is full of love, वो प्रेम से भरा हुआ है, he is full of justice, वो न्याय से भरा हुआ है, तो वो गुण आपके अंदर, आपके द्वारा आपके समाज में जाएंगे। आप एक करुणा के व्यक्ति बन जाएंगे, आप एक प्रेम करने वाले व्यक्ति बन जाएंगे, आप एक कुर्बानी देने वाला मनुष्य बन जाएंगे। अगर आपको उत्तम सामाजिक जीवन जीना है तो अपने विश्वास में मजबूत बनिए। The more you are filled with God, जितना ज्यादा आप परमेश्वर से भरे हुए होंगे उतना ज्यादा परमेश्वर की भलाई आपके अंदर से निकलकर दूसरों के जीवन में काम करेगी। परमेश्वर ने तो कहा ही था कि तुम्हारे अंदर से मैं जीवन जल की दरिया बहाऊंगा, तुम्हारे अंदर से निकलेगी, तुम नहीं हो, बस तुम्हारे अंदर से निकलकर जीवन जल की दरिया, जीवन जल का झरना वो हमारे अंदर से बहाएगा।
समाज के लिए, इस दुनिया के लिए। So this is the first thing I would say, अपने विश्वास में मजबूत बनो। और दूसरी बात, अपने व्यक्तिगत, पारिवारिक, अपने कामकाजी और सामाजिक जीवन में उदाहरण बनो, उदाहरण बनो, एग्जाम्पल बनो। जैसे मैंने आपसे कहा कि मैंने अपने जीवन में ऐसे लोगों से सीखा है, उनके जीवन को देखकर सीखा है, जिन लोगों ने कभी यहाँ खड़े होकर प्रचार नहीं किया और कहीं पर खड़े होकर प्रचार नहीं किया, लेकिन उनके जीवन, उनका जीवन मुझसे बात करता है, उनका जीवन मुझे आकर्षित करता है। उनका पारिवारिक जीवन, उनका कामकाजी जीवन। हम में से कितने हैं जो अपने काम को मेहनत से करते हैं और अपने बॉस से झूठ नहीं बोलते और अपने काम को उत्तमता से करते हैं और अपने काम में शॉर्टकट नहीं ढूंढते और पेट दर्द और ये सब बच्चों वाले कारण देकर हम अपनी छुट्टी मारने की कोशिश करते हैं। हम में से कितने हैं जिनके अंदर अपने काम को लेकर एक हाई, एक हाई वर्क एथिक हमारे अंदर नहीं है कि हम, मेरा काम मेरी जिम्मेदारी है, मेरा काम परमेश्वर की महिमा करने का एक साधन है जो परमेश्वर ने मुझे दिया है। मैं अपने काम को उत्तमता से करके, सफाई से करके, मेहनत से करके और, अ, निष्पक्षता से करके और खराई के साथ करके मैं परमेश्वर की महिमा करूंगा। हम अपने पारिवारिक जीवन, अपने व्यक्तिगत जीवन, अपने सामाजिक जीवन में हमें उदाहरण बनना है। हमें पर्सनली, इंटरनली, हमें गुप्त रूप से पवित्र होना है। हमें परमेश्वर का अप्रूवल, हमें परमेश्वर का ओके ढूंढना है मेरे गुप्त जीवन में। अगर परमेश्वर आपके गुप्त जीवन से खुश है तो वो आपके सार्वजनिक जीवन से जरूर खुश होगा, क्योंकि हमारे लिए बहुत आसान है सार्वजनिक जीवन में दूसरों के अप्रूवल को ढूंढना, दूसरों की वाहवाही को ढूंढना हमें अच्छा लगता है और आसान भी है हमारे लिए। लेकिन जो अपने गुप्त जीवन में परमेश्वर की अप्रूवल को प्राप्त कर लेता है वो समाज में अच्छा उदाहरण बन जाता है। तो आपके गुप्त जीवन में, आपके प्राइवेट जीवन में क्या परमेश्वर की मोहर लगी है? आपके प्राइवेट जीवन में क्या परमेश्वर की महिमा हो रही है? अगर आप अपने प्राइवेट जीवन में, अपने पर्सनल जीवन में, अपने इंटरनल, अपने अंदरूनी जीवन में जो कोई नहीं देखता और जो कोई नहीं जानता, अगर आप उस जीवन में पवित्र हैं तो आपके जीवन में सामर्थ प्रभु की काम करनी शुरू हो गई है। आप अपनी पत्नी से प्रेम करें, अपने पति से प्रेम करें, उनके साथ वफादारी निभाएं।
लेकिन उनकी सेवा करें और उनको माफ करें। मसीही शादीशुदा जीवन की, शादीशुदा जीवन की परिभाषा या निचोड़ यही है, एक ऐसे व्यक्ति के साथ जीना जिसको मुझे बार-बार माफ करना है और जिसकी मुझे सेवा करनी है। शादीशुदा जीवन की परिभाषा यही है, एक ऐसे व्यक्ति के साथ मरने तक जीना जिसको मुझे बार-बार माफ करना है और जिसकी मुझे सेवा करनी है। और हाँ, आदमी लोग और अपनी अपनी पत्नियों की सेवा कर सकते हैं और करनी है। अगर आदमी घर में खाना बनाए तो इसमें कुछ अनर्थ नहीं है, यह साधारण है। आदमी लोग घर में झाड़ू पोछा भी कर सकते हैं। आदमी लोग घर आए के लिए खाना बना सकते हैं। आदमी लोग बच्चों को देखभाल कर सकते हैं। इसमें ऐसा करने से आप महान नहीं बन गए, आप नॉर्मल हैं। और अगर आप नहीं कर रहे हैं तो आप नॉर्मल नहीं हैं और आप कहीं ना कहीं अपने आप को प्रभु समझ रहे हैं, क्योंकि हमारे समाज ने पुरुषों को महिलाओं से ऊपर रखा है और हम बड़े आराम से बैठते हैं उस सिंहासन पर जिस सिंहासन पर समाज ने हमको बिठाया है, लेकिन परमेश्वर हंसता है हमारे इस प्रकार के सामाजिक नियमों पर जिनकी, जिनके ऊपर परमेश्वर की मोहर नहीं है। इसलिए अपने, अपनी पत्नी के साथ एक अच्छा जीवन बिताएँ, अपने पति के साथ वफादारी को निभाएँ, छुपाकर कुछ किसी बात को ना रखें, अपने, अपने परिवार में प्रार्थना के माहौल को लेकर के आएँ। अगर आपके परिवार में प्रार्थना का माहौल नहीं है, आपका परिवार मजबूत नहीं हो सकता। अपने बच्चों को केवल प्रोवाइड करना, अपने बच्चों को केवल जो उनको चाहिए वो देना माता-पिता की जिम्मेदारी निभाना नहीं है, क्योंकि जानवर भी देते हैं। जानवर तक अपने बच्चों की जरूरतों को पूरा करते हैं। और केवल अपने बच्चों को ख-, खिल-, खिलाना पिलाना, घुमाना फिराना, अच्छे स्कूल में पढ़ाना, बीमार हैं तो उनको दवाई दिलाना, ये पेरेंटिंग थोड़ी है, ये तो साधारण है। लेकिन सही पेरेंटिंग वो है, सही माता-पिता का रोल निभाना वो है जब अपने बच्चों में छोटी उम्र से हम परमेश्वर के भय को डालते हैं और उन्हें परमेश्वर का रास्ता दिखाते हैं। जैसा नीति वचन में लिखा है कि तू अपने बच्चों को जब वो छोटे हैं सही रास्ता दिखा, ताकि जब वो बड़े हों तो वो उस रास्ते से भट-, भटकेंगे नहीं। और अपने बच्चों को डिसिप्लिन करना, अपने बच-, आपके ब-, आपके बच्चे, मेरे बच्चे पापी हैं, छोटी उम्र से हमारे बच्चे पापी हैं, इसलिए उनको डिसिप्लिन करना, उनको परमेश्वर के वचन से दिखाकर उनसे बात करना छोटी उम्र से हमारी जिम्मेदारी है। और अंत में आप, मैंने आपसे ऑलरेडी बताया कि आप अपने काम को मेहनत से करें और अंत में आप अपने पड़ोसी से प्रेम करें। हम में से कई लोग अपने पड़ोसी के नाम तक को नहीं जानते। आज शुरू करें, जहाँ पे आप रहते हो अपने आसपास के चार पाँच घरों को जानना शुरू करें, उनकी सेवा करना शुरू करें।
और आप उनके जीवन में प्रवेश करने के लिए रास्ता बनाएँ और आप उनकी सेवा करें और उनकी जरूरतों को पूरा करें। और ये वो जीवन है जो एक उदाहरण का जीवन है। और अंत में आप प्रेम के बीज बोएँ, कर्मों के द्वारा, सेवा के कर्मों के द्वारा बीज को बोएँ, प्रेम के बीज को बोएँ। जब आप बीज बोते हैं वो जरूर फल लेकर के आता है। तो आप प्रेम के, प्रेम के बीज को बोएँ, सुसमाचार को बांटें। जैसे आपका रिश्ता अच्छा किसी के साथ स्थापित होता है, उनको बताएँ प्रभु यीशु मसीह के बारे में। ये मत सोचो सीधा चर्च लेके आने से काम हो जाएगा। कोई क्यों आएगा चर्च? प्रभु ने लोगों को चर्च लाने के लिए नहीं बोला, प्रभु ने चर्च के लोगों को बाहर जाकर के सेवा करने के लिए बोला है। और बाहर जाएँगे, अच्छा जीवन जिएँगे, भले कर्म करेंगे, प्रेम करेंगे, प्रेम के बीज बोएँगे, अच्छा रिश्ता बनाएँगे समाज के लोगों के साथ, वहाँ पर खुद अपना जीवन से और अपने शब्दों से उनको सुसमाचार बताएँगे, फिर वो अपने आप हमारे साथ चर्च में आएँगे। मैं चर्च में विश्वास में आने के चार महीने बाद आया था, बाय the way. मैं चर्च में विश्वास में नहीं आया, मैं एक छोटे से ग्रुप में विश्वास में आया। उसके चार महीने बाद मैंने चर्च का मुँह देखा। हमें लगता है लोग चर्च में आएँगे तो बचेंगे, नहीं, आपके जीवन को देखकर समाज के लोग बच जाएँगे, प्रभु में आ जाएँगे और उसके बाद वो चर्च में आएँगे। एक तरह से हम यूँ कह सकते हैं, हमें लोगों को चर्च में नहीं लेके आना, हमें चर्च को लोगों तक पहुंचाना है ताकि वो अपने आप संगति में आ सकें। शुद्ध मन से सेवा करें, बिना इस बात की चिंता किए कि कोई ये, ये आदमी प्रभु में आएगा कि नहीं आएगा। बिना इस बात की चिंता करे सबकी सेवा करें। जैसे गलातियों छह के दस में पौलुस कहता है, तुम सबकी सेवा करो, विशेष रूप से जो मसीह के परिवार के लोग हैं, लेकिन उसका मुख्य आदेश है तुम सबकी सेवा करो। जैसे आप दोस्त बनाते हो, आप मित्रता करते हो, उनके साथ सुसमाचार बांटो। यीशु मसीह कौन है? क्रूस पे वो हमारे लिए मरा, उसने हमारे लिए अपनी जान दी, वो तीन दिन बाद मुर्दों में से जीवित हुआ। उनकी बीमारियों के, के लिए आपको किसी को बुलाने की आवश्यकता नहीं है, आप जाकर के खुद यीशु मसीह के नाम से आप उनके लिए प्रार्थना कर सकते हैं। और अंत में मैं यही कहूँगा कि आप संसार के लिए प्रार्थना करो। जिस समाज की सेवा की मैं बात आज कर रहा हूँ मेरे प्रियो, इस समाज को अंत में आपकी नहीं परमेश्वर की जरूरत है। और आप संसार के लिए प्रार्थना करें, आप समाज के लिए प्रार्थना करें। क्यों ना हम इस संसार को प्रेम करें, क्योंकि परमेश्वर संसार को प्रेम करता है और वो हमें इनवाइट करता है, हमें बुलाता है कि हम भी इस संसार के लोगों से प्रेम करें।
मैं यहीं पर समाप्त करना चाहता हूं। उत्तम सामाजिक जीवन कैसे जिएं? सबसे पहले अपने विश्वास में मजबूत बनो। सब मिलके पढ़ेंगे। पहली बात क्या है? अपने विश्वास में मजबूत बनो। दूसरा, अपने व्यक्तिगत, पारिवारिक, कामकाजी और मसीह सामाजिक जीवन में उदाहरण बनो। और तीसरा, प्रेम के बीज बियो बो, सुसमाचार बांटो और संसार के लिए प्रार्थना करो।